हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम तुलसी का सेवन करके हमारे चैरे को बेदाग निखरता हुआ बना सकते हैं दोस्तो तुलसी हमारे खून को साफ करने में सायक होती है तुलसी का सेवन करने से जैसे ही हमारा खून साफ होता है, हमारा सरील निखरने लगता है और खून की सफाई होने के बाद हमारे चैरे का रंग भी निखरेगा, रंग साफ होगा और हमारा चैरा बेदार होगा ये सब जानने के लिए हमारे इस वीडियो को आखिर तक पूरा देखे उससे पहले यदि आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और नीचे दिये गई बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले जिससे हमारी आने वाली वीडियो की लेटेस्ट नोडिकेशन आपको मिलती रहेंगी तो दोस्तों अब बात करते हैं कि तुलसी का कैसे सेवन करें और इसके सेवन से कैसे हम अपने चेहरे के दाग धबों को मिटा सकते हैं और हमारे चेहरे का रंग साब दो यदि आप अपने चेहरे के दाग धबों से प्रेशान हैं तो इन दाग धबों को मिटाने के लिए आप सबसे पहले तुलसी के पत्तों का रस निकाल ले अब इस रस में कुछ भूंदे नीम्बू के रस की डालें और इसे अच्छे से मिलाएं इसके बाद आप इस रस को कोटन की मदद से अपने फेस पर अपलाए करें जब यह सूप जाए तो अपने फेस को ताज़ा वैर साफ पानी से धोएं आप इसका परियोग दिन में दो बार कर सकते हैं लगातार इसके परियोग से आपको फर्फ महसूस होगा और आपका चहरा निकरने लगेगा और आपका रंग भी साफ होगा और आप दाग धपो से छुटकारा पास सकते हैं तुल्सी की पतियां खून को साफ करने में सायक होती हैं जैसे जैसे खून साफ होगा वैसे वैसे चेरे की सुन्दर्ता बढ़ने लगेगी अब बाग करते हैं तुल्सी की पतियों का सेवन कैसे करें तुलसी की पतियों को हलका सा कूट कर पानी के साथ निगल जाएं या आप इसके रस का सेवन भी कर सकते हैं आप इसका सेवन लगातार करें ऐसा करने से आपको फाइदा होगा और कुछी दिनों में आपके चेरे की सुन्दरता पहले से ज़ादा बढ़ जाएगी और आपका चेरा बेदाग होगा दोस्तों आप इनको एक बार जरूर अपलाई करें ऐसा करने से आपको सो परतिसत फाइदा होगा ये सभी नुसके ओथेंटिक वेट ओकर जगदीश गरेवाल दोरा बताए गए हैं दोस्तों कैसे लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं थेंक्स फोर वोचिंग और डोंट फोरगेट टू लाइप, सेर और सब्सक्राइब